चित्र वर्णन। प्यारे बच्चों, आज मेरा मन कर रहा है कि मैं कोई चित्र बनाऊँ। सुंदर सुंदर चित्र देखना और बनाना सबको बहुत अच्छा लगता है। किसी चित्र को देखकर जो भाव मन में आते हैं, उनको उसी रूप में लिखना चित्र वर्णन कहलाता है। ये बन गया मेरा चित्र। अच्छा है ना? अब इसे ध्यान से देखिए, क्योंकि चित्र वर्णन के समय अपना ध्यान चित्र में बनी सभी चीज़ों पर लगाना चाहिए। फिर चित्र को देखकर जो जो भाव आपके मन में आते हों, उन्हीं को क्रम से लिखना चाहिए। बच्चों, इस चित्र के बारे में कुछ बातें मेरे मन में आ रही हैं, जैसे पालतू पशु, घर की रखवाली, नाम शेरू, काले भूरे बाल, लंबी पूंछ, प्यार दिखाना। अब इस चित्र का वर्णन इन बातों के आधार पर सोनपरी करेगी। हाँ हाँ मैं बोलूँगी चित्र के बारे में। कुत्ता पालतू पशु है। ये हमारे घर की रखवाली करता है। मैंने भी एक कुत्ता पाल रखा है। इसका नाम शेरू है। इसके बाल काले भूरे रंग के हैं। इसकी पूंछ लंबी है। जब मैं घर वापस आती हूँ तो यह अपनी पूंछ हिलाकर मुझे अपना प्यार दिखाता है। मैं भी शेरू को बहुत प्यार करती हूँ। शाबाश सोनपरी, तुमने चित्र का वर्णन बहुत अच्छा किया।